Hey guys, welcome back to my channel. So हम भी हम जब अपने फ़ोन में इंटरनेट यूज़ करते हैं तो हमारे फ़ोन का जो इंटरनेट डाटा होता है वो बहुत ही जल्दी वेस्ट होने लगता है, ख़त्म होने लगता है। और तो उसके बहुत से रीज़न होते हैं जिसकी वजह से हमारा जो इंटरनेट डाटा है वो बहुत जल्दी ख़त्म होने लगता है। कुछ रीज़न होते हैं कि हमारे जो फ़ोन में कुछ सेटिंग होती है जिसकी वजह से हमारा फ़ोन है वो ऑटोमेटिक अपना आप अपडेट हो लेता है, तो उसकी वजह से भी हमारा डाटा ख़त्म हो जाता है। और और भी एक रीज़न होता है जिससे हमारा जो फ़ोटो है या फिर कोई ऐप है वो ऑटोमेटिक अपडेट हो जाते हैं और ऑटोमेटिक सेव होने लगते हैं, उसके वजह से भी हमारे फ़ोन का जो डाटा होता है वो वेस्ट होने लगता है, ख़त्म हो जाता है। तो आज मैं आपको इन्हीं सेटिंग्स के बारे में, कुछ सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ जिसको ऑफ़ करके या फिर जिसको अप्लाई करके आप अपने इंटरनेट डाटा है वो आप बचा सकते हैं, चाहे वो एक जी बी हो, डेढ़ जी बी हो, दो जी बी हो, जितना भी हो, आप उसे वेस्ट होने से, जल्दी ख़त्म होने से बचा सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो यहाँ पे मैं सिंपली सबसे पहले सेटिंग उस पर हम लोग आएंगे। यहाँ पे अपना मोबाइल की सेटिंग मैं ओपन कर लेता हूँ। mobile setting ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको SIM card and mobile data पे आपको चले आना है। आपके सेटिंग में, मोबाइल के सेटिंग में मोबाइल डाटा का एक ऑप्शन होगा, वहाँ आपको चले आना है। वहाँ जाने के बाद यहाँ पे आपको डाटा यूजेज वाले ऑप्शन पे आपको चले आना है। डाटा यूजेज वाले ऑप्शन पे जब आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको मोबाइल डाटा यूजेज मेरे में है, आपके में मोबाइल डाटा ऐप या फिर कोई भी होगा, तो यहाँ पे आपको यूजेज वाले में चले आना है। यहाँ पे आपके फ़ोन में जितने भी ऐप होंगे वो आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे। तो यहाँ पे आपको स्टार्टिंग में जो तीन चार ऐप होंगे उन पे आपको फोकस करना है, देखना है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मेरा जो इंस्टाग्राम है वो बारह जी बी है, यहाँ पे जो यूट्यूब है वो eight point three eight three G B तक मेरा इंटरनेट डाटा लेता है। तो यहाँ पे जैसे मान लीजिए मैं इंस्टाग्राम पर गया तो यहाँ पे ये देख रहे हैं सबसे नीचे में आप देख सकते हैं कि बैकग्राउंड डाटा ऑन है। यहाँ पे बैकग्राउंड डाटा बैकग्राउंड में दो सौ ग्यारह एम बी होता है। तो यहाँ पे आपको सिंपली इसको इनेबल इनेबल कर रहे हैं, डिसेबल कर देना है, जिससे जो आपका बैकग्राउंड डाटा है वो वेस्ट नहीं होगा, बैकग्राउंड में कोई भी डाटा इंस्टाग्राम का नहीं लेगा। तो ये आपको पहली सेटिंग करके रखनी है अपने फ़ोन में। जो जो आप ज़्यादा यूज़ करते हैं उन सब का आपको बैकग्राउंड डाटा हटा देना है, ऑफ़ कर देना। जैसे व्हाट्सएप का है, व्हाट्सएप का मैं यहाँ पे बैकग्राउंड डाटा ऑफ़ कर देता हूँ, जिससे अब मैं अगर व्हाट्सएप यूज़ नहीं करूँगा फिर भी मेरा बैकग्राउंड जो डाटा है वो नहीं होगा, चलेगा नहीं। नहीं तो पहले ये बैकग्राउंड डाटा लेता था। तो ये पहली सेटिंग है। और अगर फिर भी नहीं होती तो आप दूसरी सेटिंग आप अप्लाई कर लें। यहाँ पे आपको प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पे आपको अपने आईडी पे जाना है और सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद नेटवर्क प्रेफरेंस वाले में आपको जाके ऑटो अपडेटेड ऐप पे आपको चले आना है। जैसे ही आप ऑटो अपडेटेड ऐप पे जाएंगे, यहाँ आपको डोंट ऑटो अपडेटेड ऐप पे आपको क्लिक कर देना, जैसे कि मैंने किया हुआ है, जिससे कोई भी ऐप है वो अपने आप अपडेट नहीं होगा। नहीं तो ऐसे जो अपडेट ऐप में बहुत से अपडेट आते रहते हैं तो वो लेता रहेगा अपडेट अगर ऑटो अपडेट पे आप किए रहेंगे, और इससे भी आपका नेट बहुत ज़्यादा खर्च होगा, वेस्ट होगा। तो आपको डोंट ऑटो अपडेट पे आपको टिक करके रखना है। तो ये दो सेटिंग आपको अप्लाई करनी है अपने फ़ोन में, आपका नेट इस तरीके से बचेगा। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.